हेलो एवरीवन, मैं हूं Kirron Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए Valentine Special February 2023 की Love Tarot Reading। और इस रीडिंग में मैं खास मैसेजेस के कार्ड्स यूज़ कर रही हूँ और इन मैसेजेस के थ्रू हम देखेंगे कि आपके Partner की क्या सीक्रेट इंटेंशंस हैं, फीलिंग्स हैं, थॉट्स हैं आपके लिए, इस Relationship के लिए, जो हो सकता है वो आपको कहते हैं या फिर नहीं भी कहते हैं, यानी कि मन ही मन सीक्रेटली वो आपके बारे में क्या सोचते हैं। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका सन साइन हो या फिर आपका मून साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं फरवरी 2023 की Love Tarot Reading। चलिए Capricorns आपकी रीडिंग शुरू करते हैं और फरवरी मंथ के लिए मेरे पास फोर सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड में हम देखेंगे कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं, एंड थर्ड में हम देखेंगे कि फाइनली फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। फोर्थ में आपके Partner की सीक्रेट इंटेंशंस या फिर सीक्रेट थॉट प्रोसेस आपके लिए क्या है उसको हम जानेंगे। तो आपसे शुरू करते हैं Capricorns, और आपके लिए सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है एस ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स। और ये कार्ड कुछ Capricorns के लिए किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की एंडिंग की बात करता है और कुछ Capricorns के लिए हो सकता है कि एक नई बिगनिंग आप करना चाह रहे हैं या हो रही है, नए सिरे से चीज़ों को आप शुरू करना चाह रहे हैं या हो रही है, और जिससे रिलेटेड इश्यूज मसले भी आप फेस कर रहे हैं। इनफैक्ट Capricorns फरवरी मंथ में ही एंडिंग बिगनिंग को लेकर कुछ इश्यूज कुछ मसले आपके लिए रहते हुए दिख रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी ये एंडिंग बिगनिंग सब Capricorns के लिए डिफर करेगी क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ Capricorns के लिए हो सकता है कि आप अपने Partner के साथ इस Relationship में नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं, एक फ्रेश बिगनिंग करना चाह रहे हैं, या you know हो रही है और उसी से ही रिलेटेड इश्यूज और मसले रह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई एंडिंग हुई है वो आपको किसी लेवल पे परेशान कर रही है। और देखिए इसके लिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन यहाँ पे मैन का कार्ड कुछ Capricorns के लिए कहता है कि एक रीज़न हो सकता है, यानी कि कोई मेल फिगर एक रीज़न इस एंडिंग का हो सकते हैं, या you know कोई मेल फिगर काफ़ी सपोर्टिव हो रहे हैं इसी फेज़ ऑफ लाइफ में। एंड यहाँ पर eight of swords reverse and scythe के भी कार्ड्स हैं और ये कार्ड्स भी कहीं कंफ्यूजन की बात करते हैं। हो सकता है कि बहुत बंधा हुआ पीछे आपने महसूस किया या फिर फरवरी मंथ या मिड ऑफ फरवरी में आप महसूस कर रहे हैं और इन्हीं you know रिस्ट्रिक्शन से, लिमिटेशन से या जो भी एक हेल्पलेस फीलिंग आपको हो रही है उससे आप बाहर निकलना चाह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए देखिए एक खतरा, एक डेंजर किसी भी चीज़ को लेकर Capricorns आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। ये भी सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आपको ऐसा लग रहा है कि भाई आपका नाम खराब हो रहा है इस Relationship की वजह से, या फिर कोई भी और रीज़न हो सकता है।
कुछ के लिए हो सकता है कि किसी इंसान से कोई खतरा है और ओवरऑल के लिए अगर हम देखें तो कहीं एक सेपरेशन या तो आ रहा है आपकी तरफ से या फिर इस Relationship में रह रहा है, जिसकी वजह से भी आप थोड़ा सा परेशान हो रहे हैं, मायूस हो रहे हैं और इन्हीं चीज़ों से बाहर निकलना चाह रहे हैं। एंड यस, देखिए एक बारी फिर से मैं रिपीट कर देती हूँ, वो खतरा वाला सब Capricorns के लिए नहीं रहेगा, वो सिर्फ और सिर्फ कुछ Capricorns के लिए हो सकता है कि अगेन डीपर लेवल के लिए एक डेंजर, एक किसी चीज़ को लेके छोटा मोटा यू नो खतरा या रिस्क भी आप महसूस कर रहे हैं और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी एक नई बिगनिंग आप करना तो चाह रहे हैं लेकिन आप नहीं कर रहे हैं और उस सिचुएशन में आप बहुत स्टक महसूस कर रहे हैं, जहाँ पे आपको ऐसी फीलिंग हो सकती है कि ना तो अब आप आगे जा सकते हैं ना पीछे जा सकते हैं, आप अटक गए और बहुत सारी चीज़ों को आप देख के अनदेखा करते हुए दिख रहे हैं, सुन के अनसुना करते हुए दिख रहे हैं और कहीं यू नो एक इन एक्शन, इनडिसाइसिवनेस वाली एनर्जीज रह रही हैं, जहाँ पे हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस भी आपको लेनी है, आप नहीं ले पा रहे हैं। और देखिए ये डिसीजन, ये चॉइसेस भी सबके लिए डिफ़र करेंगे, लेकिन यहाँ पर चाइल्ड का कार्ड कहता है कि नई बिगिनिंग से रिलेटेड ये डिसीजन, ये चॉइसेस ज़्यादा रह सकते हैं। और अब Capricorns आपके Partner की एनर्जीज देखते हैं तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है कॉफिन, और देखिए यहाँ पर डेथ, वर्ल्ड रिवर्स के भी कार्ड्स हैं इस पूरी रीडिंग में। और इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में आपको बोला कि फरवरी मंथ में किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके की एंडिंग्स कुछ Capricorns के लिए, कुछ के लिए बिगनिंग्स या फिर एंडिंग बिगनिंग ओवरऑल ही रह रही हैं। और यहाँ पे देखिए अगेन आपके Partner के लिए कॉफिन का कार्ड एंडिंग की बात करता है। आपके कार्ड में भी हमने देखा कि कोई चीज़ एंड हो रही है या फिर आप शुरू करना चाह रहे हैं तो उसी से ही रिलेटेड या कोई और भी रीज़न हो सकता है। आपके Partner टू माइंड्स में रह रहे हैं, उनको भी कोई डिसीजन लेना है, नहीं ले पा रहे हैं, एक मन उनका कुछ और कह रहा है, दूसरा मन कुछ और कह रहा है, या फिर एक से ज़्यादा चीज़ों को बैलेंस करना चाह रहे हैं लेकिन कहीं वो बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं। यहाँ पे एक से ज़्यादा चीज़ें सब Capricorns के Partner के लिए डिफ़र करेंगी। कुछ के लिए सिंपली Capricorns आप और उनकी फैमिली हो सकती है, आप और उनका प्रोफेशन हो सकता है, आप और उनका कोई लव्ड वन हो सकता है, या फिर कोई भी दो चीज़ें हो सकती हैं या दो से ज़्यादा चीज़ें हो सकती हैं जिनको Capricorns आपके Partner बैलेंस करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी मिड फरवरी या फरवरी मंथ के लिए knight of pentacles reverse and tree के कार्ड्स कहते हैं कि वो एक पॉज ले रहे हैं।
और बहुत एक you know ज़िद, स्टबन वाली भी उनकी एनर्जीज रह सकती हैं, जहाँ पे जब तक कि उनको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी नहीं होती वो आगे नहीं बढ़ना चाह रहे हैं। और मन ही मन उनको ऐसा लग सकता है कि भाई इतना टाइम हो गया, you know जो भी इस Relationship में चल रहा है सबके लिए डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन सर्कमस्टांसेस रहेंगे, कुछ चीज़ें ठीक ही नहीं हो रही हैं और बेटर यही है कि थोड़ा सा पॉज ले लेते हैं और थोड़े फिक्सेटेड रिजिड भी वो रहते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए एंड ऑफ फेब्रुअरी के लिए या फेब्रुअरी मंथ कुछ के लिए हो सकता है, birds and eight of cups के कार्ड्स कहते हैं कि किसी चीज़ को छोड़कर वो आगे बढ़ रहे हैं। फिर से ये सब Capricorns के Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए देखिए कोई जगह हो सकती है जिसको छोड़कर वो आपके लिए आगे बढ़ रहे हैं या फिर आपसे आगे बढ़ रहे हैं, यानी कि जिस जगह पे आप रहते हैं उससे आगे बढ़ रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके लिए फैमिली को लेट गो कर रहे हैं, उसको छोड़ के आगे बढ़ रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि अपने किसी थॉट से, अपने किसी बिलीफ सिस्टम से आगे बढ़ना चाह रहे हैं और बढ़ रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे सब Capricorns के Partner के लिए डिफर करेगा। मैं आपको यही कहूँगी ब्रॉडर लेवल के लिए कि किसी चीज़ को छोड़कर वो आगे बढ़ रहे हैं, वो कुछ भी हो सकता है। कुछ Capricorns के Partner के लिए Relationship भी हो सकता है जिसको वो किसी लेवल पे छोड़ के आगे बढ़ना चाह रहे हैं, क्योंकि देखिए ये मंथली रीडिंग है तो ये परमानेंट नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ फेब्रुअरी मंथ के लिए रह रहा है। और मैंने आपको बोला भी कि कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि जिस जगह पे आप दोनों रहते हैं उसको छोड़ के आगे बढ़ रहे हैं, या फिर अगर ये लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है तो उस जगह को छोड़कर आपके पास आना चाह रहे हैं। और अगेन मैं कहूँगी कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि you know आपसे कहीं दूर जा रहे हैं, जिस जगह पे आप रहते हैं उससे दूर जा रहे हैं। तो अगेन सबके लिए डिफर करेगा, लेकिन जिस भी चीज़ को छोड़कर वो आगे बढ़ रहे हैं, डीपर लेवल के लिए बर्ड्स का कार्ड कहता है कि इसी वजह से एक एंग्शियस, एक रेस्टलेस एनर्जीज वो महसूस कर रहे हैं। हालांकि देखिए बहुत ज़्यादा रेस्टलेस और एंग्शियस एनर्जीज नहीं होंगी, बट छोटी-मोटी एंग्जाइटी उनके लिए रहती हुई दिख रही है। और अब देखते हैं Capricorns की फरवरी मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए फरवरी मंथ की स्टार्टिंग के लिए भी यहाँ पर डेथ का कार्ड है। अगेन डेथ एंडिंग की बात करता है और एंडिंग जब होती है किसी चीज़ की तो देखिए नई बिगनिंग करने की ज़रूरत नहीं होती, वो नई बिगनिंग ही हो जाती है। तो यहाँ पे फिर से डेथ का कार्ड एंडिंग की बात कर रहा है और कहीं ये कार्ड कहता है कि ये एंडिंग इतनी आसान नहीं हो रही है। और ये बहुत नॉर्मल भी है Capricorns, पुरानी चीज़ें भले ही हमें सर्व ना कर रही हों, उनके साथ इतनी अटैचमेंट हो जाती है, कंफर्ट जोन हो जाता है कि लेट गो करने में थोड़ा सा इशू रहता है।
और कुछ ऐसा ही इस Relationship के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। हमने अभी बहुत डिटेल में आप दोनों की एनर्जीज देखी, लेकिन यहाँ पर कार्ड्स कहते हैं कि मनी, पैसा, फाइनेंसेस भी एक रीज़न रह सकता है। अगेन मनी, पैसा, फाइनेंसेस से रिलेटेड आपकी लाइफ में या Capricorns आपके Partner की लाइफ में कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं जो या तो आप अगर आपकी लाइफ में हैं या फिर अगर आपके Partner की लाइफ में हैं वो शेयर नहीं कर रहे हैं, सीक्रेटिव रख रहे हैं। यहाँ पे फिश, स्नेक एंड बुक के कार्ड इसी चीज़ को you know confirm करते हैं। और कुछ Capricorns या उनके Partner की लाइफ में हो सकता है कि एक से ज़्यादा ऑप्शन है, यानी कि Partner के अलावा और भी लोग हैं जिनसे आप मिल रहे हैं, या कोई you know past का Relationship है, कोई एक्स है आपका जिससे आप कनेक्ट कर रहे हैं। और ये मैं सब Capricorns के लिए नहीं बोल रही हूँ, प्लीज़ ये मत समझिएगा कि सब Capricorns की ही लाइफ में कोई एक्स है या फिर Partner के अलावा बहुत सारे ऑप्शंस हैं। ये सिर्फ और सिर्फ कुछ Capricorns के लिए दिख रहा है। जैसे मैंने आपको अभी बताया, ब्रॉडर लेवल के लिए मनी, पैसा, फाइनेंसेस या फिर लग्जरी, कंफर्ट एक रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से कॉम्प्लिकेशंस हो रही हैं, जो कि सीक्रेटिव रख रहे हैं, हाइड कर रहे हैं, जिसकी भी you know life में या जिसकी भी वजह से हो रही हैं। आपकी वजह से हो रही हैं तो आप अपने Partner को नहीं बता रहे हैं, आपके Partner की लाइफ में हो रही हैं तो वो आपसे नहीं शेयर कर रहे हैं। और कुछ के लिए अगेन देखिए आपके Partner हो सकते हैं Capricorn जिनके पास आपके अलावा और भी ऑप्शंस हैं, आपके अलावा और भी लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं और इसकी वजह से कहीं कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हो रही हैं और कहीं सीक्रेसी एक मेंटेन कर रहे हैं। और इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड कहीं पेज ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक इमेच्योर एनर्जीज आपकी या आपकी Partner की रह रही हैं, जहाँ पे मैच्योरिटी के साथ चीज़ों को नहीं हैंडल कर रहे हैं। इनफैक्ट कुछ Capricorns या उनके Partner को ये भी लग सकता है कि इतनी इमेच्योरिटी रही कि इसकी वजह से अच्छी खासी चीज़ें ख़राब हो गई। ये भी एक थॉट प्रोसेस कुछ Capricorns या उनके Partner का रह सकता है। तो देखिए जो भी हो, कहीं एंड ऑफ फरवरी के लिए वर्ल्ड रिवर्स का कार्ड कहता है कि किसी फेज़ को, किसी चीज़ को कंप्लीट करके, क्लोज करके, एंड करके एक नया फेज़, एक फ्रेश बिगनिंग, एक नई स्टार्ट करना तो आप लोग चाह रहे हैं Capricorns, लेकिन ऐसा हो नहीं पा रहा है। और ये कुछ Capricorns के Partner की भी एनर्जीज हो सकती हैं। तो अगेन देखिए नटशेल में हम देखें एंडिंग बिगनिंग करना चाह रहे हैं लेकिन हो नहीं पा रही है, क्योंकि ये वर्ल्ड का कार्ड है तो आउट ऑफ कंट्री से भी रिलेटेड, यानी कि फॉरेन कंट्री से भी रिलेटेड कोई कनेक्शन, कोई एक एक्टिविटी या कोई चीज़ रह सकती है। और देखिए वर्ल्ड के नीचे बुक का कार्ड कहता है कि इन्हीं चीज़ों से रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी एक सीक्रेसी भी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक मेंटेन कर रहे हैं, या फिर देखिए Capricorns आप लोगों को ऐसा लग सकता है कि बहुत you know unpredictability है, जहाँ पे समझ में ही नहीं आ रहा कि अगले पल होगा क्या, नेक्स्ट मोमेंट होगा क्या। क्योंकि देखिए जब हम किसी के साथ Relationship में होते हैं, हम चीज़ों को प्लान करते हैं, हम एक साथ फ्यूचर देखते हैं और वही एक हमें बहुत ब्यूटीफुल फीलिंग भी देता है। जब एक अनप्रिडिक्टेबिलिटी हो जाती है, अननोन, जहाँ पे समझ में ही नहीं आ रहा कि भाई अगले पल क्या होगा, तो थोड़ा सा परेशान तो हम हो ही जाते हैं। तो कुछ ऐसा भी कुछ Capricorns या फिर उनके Partner या आप दोनों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और अब Capricorns आपके Partner के मैसेजेस रीड कर लेते हैं। तो देखिए ये जनरल रीडिंग है, बहुत सारे Capricorns देख रहे हैं और मैंने मैसेजेस के लिए तीन कार्ड्स निकाले हैं। और ज़रूरी नहीं है कि हर मैसेज Capricorns आपके साथ रेजोनेट करे, जो आपकी सिचुएशन में एप्लीकेबल है, जो आपके साथ रेजोनेट कर रहा है उसको आप ले लें, जो नहीं रेजोनेट कर रहा है उसको आप छोड़ दें। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट मैसेज है, I feel vulnerable around you and it scares me, please give me time to trust our connection. तो देखिए वो ये कह रहे हैं सिंपली कि आपके सामने बहुत वीक महसूस करते हैं और उनको बहुत डर लगता है, you know, उनको लगता है कि कहीं वो ऐसा कुछ ना कह दें, ऐसा कुछ ना कर दें। और ये भी हो सकता है कि वो कम्प्लीटली ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो बहुत क्लियरली वो आपको कह रहे हैं please give me time to trust our connection. इस कनेक्शन को ट्रस्ट करने में, इस कनेक्शन में एक फेथ आने के लिए मुझे थोड़ा सा टाइम चाहिए या मुझे थोड़ा सा टाइम दें। एंड सेकेंड मैसेज है, it was suppose to be over long time ago but I am afraid to let go. तो देखिए हो सकता है कि बहुत टाइम से कुछ चीज़ें आप दोनों के बीच में चल रही हैं और यहाँ पे ट्री का कार्ड भी लॉन्ग टाइम की बात कर रहा है, अगेन बहुत टाइम से ये हो रहा है और वो बोल रहे हैं फिर भी मुझे बहुत डर लग रहा है लेट गो करने में। यहाँ पे कोई भी चीज़ हो सकती है, देखिए उनकी फैमिली हो सकती है, उनका वर्क हो सकता है, जगह हो सकती है, और उनके लिए हमने यहाँ पे देखा भी कि किसी चीज़ को लेट गो करके वो आगे बढ़ रहे हैं। तो अगेन वो यही कह रहे हैं it was suppose to be over long time, यानी कि बहुत टाइम पहले कुछ चीज़ें ओवर हो गई, कुछ चीज़ें एंड हो गई, लेकिन अभी तक वो लेट गो नहीं कर पा रहे हैं और उनको बहुत डर भी लग रहा है, but I am afraid to let go. And third message उनकी तरफ से है, someone caused a rift between us and I am not sure if we will be able to recover from this. तो देखिए बहुत ही क्लियरली आपके Partner कह रहे हैं कि किसी इंसान की वजह से रिफ्ट आप लोगों के Relationship में आई है और उनको ऐसा लग रहा है कि पता नहीं अब ये रिकवर होगी भी या नहीं होगी। और आपके कार्ड्स में हमने देखा भी यहाँ पे एक मैन का कार्ड है, तो ज़रूरी नहीं है कि आप ही की तरफ से कोई इंसान है जिनकी तरफ से रिफ्ट आई है, कोई भी हो सकता है। यहाँ पे हम सिर्फ एक पॉसिबिलिटी देख रहे हैं कि हो सकता है कि आपकी लाइफ में कोई इंसान है जो इन्फ्लुएंस कर रहे हैं आपको और आपके Partner भी उसी को ही इंडिकेट कर रहे हैं। और ये भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है Capricorn कि ऐसा नहीं है, लेकिन उनको ऐसा लग रहा है कि भाई आपकी लाइफ में कोई इंसान है जिनकी वजह से इस Relationship में इश्यूज़ हो रहे हैं, मसले हो रहे हैं, और वो यही कि आपको कह रहे हैं कि पता नहीं अब इससे रिकवर कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। एक बारी फिर से मैं मैसेज रीड कर देती हूँ। Someone caused a rift between us and I am not sure if we will be able to recover from this. तो ये था Capricorns आप लोगों के लिए फरवरी 2023 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।